नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक के इस सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम लोग जो दो पेनी स्टॉक देखने वाले हैं और दो पेनी स्टॉक के साथ तीन ऐसे स्टॉक हैं जिसका फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रांग है और ये पेनी स्टॉक कल के दिन दोस्तों इनका जो है अपर सर्किट टूटने वाला है। कौन से लेवल पर टूटेगा उसको मैं अपडेट करूंगा अपने TELEGRAM CHANNEL पर। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले TELEGRAM CHANNEL का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल करके रखा हुआ है, इसको ज्वाइन कीजिएगा। और अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो स्टॉक है, मैं इन दोनों पेनी स्टॉक को बता देता हूं फटाफट। इसके बारे में ऑलरेडी मैंने पूरा विस्तार से बता चुका हूं इस कंपनी के बारे में दोस्तों। तो ये कंपनी आपको जो सबसे पहली है वो कंपनी रहेगी, यहां पर बड़ा करके नाम मैं दिखा देता हूं दोस्तों, तो बने रहिएगा मेरे साथ। और ये देखिए दोस्तों, जी हाँ, एमपीएस इन्फोटेक, जी हाँ दोस्तों, जिसको वीसीएस इन्फो के नाम से जाना जाता है। तो इस कंपनी का नाम आपको दिख गया। इस कंपनी का हो ना हो कल के दिन ब्रेकआउट, I mean जो अपर सर्किट का लेवल है वो टूटने वाला है और वो जैसे टूटेगा तो हमें एक चांस मिलेगा। ऑलरेडी हम लोगों ने इसका फंडामेंटल देख चुके हैं। सो दोस्तों अब हम बात करें अगर अपने नेक्स्ट स्टॉक की, तो अच्छा इसके बारे में अगर हम लोग विशेष इन्फोटेक के बारे में बात कर लें तो यहाँ पर लिस्ट भी मैं दिखा दे रहा हूँ, ना तो ये अपर सर I mean ना तो ये एसएम लिस्ट में है, ना तो ये जीएसएम लिस्ट में है। सो दोस्तों 29 पैसे का शेयर, और देखिए जिस तरह से हम लोगों ने इसको अपने TELEGRAM CHANNEL पे पकड़ा था और वहाँ से एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट भी हम लोगों ने अर्निंग किया हुआ है। सो प्लीज़ दोस्तों TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर अच्छा दूसरा स्टॉक जो मैं बात कर रहा था, दूसरे स्टॉक के ऊपर हम लोग फटाफट आ जाते हैं। तो दूसरा स्टॉक का भी अराउंड ब्रेकआउट होने वाला, ब्रेकआउट हो चुका है और उसका अपर सर्किट टूटने वाला है। तो इस कंपनी को कहाँ गए रे भाई, इस कंपनी एक मिनट दीजिएगा दोस्तों। हम्म, ये कंपनी हो गई यहाँ पर। जी हाँ दोस्तों, इस कंपनी का नाम क्या है, इस कंपनी का नाम भी मैं दिखा देता हूँ। मुझे नाम दिखाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है फ्रेंड्स। सबसे पहले आप नाम देखिए, तसल्ली कीजिए, उसके बाद से आइए TELEGRAM CHANNEL पर कल से 9:15 से स्टार्ट रहना, बताते जाऊंगा किसका किसका ब्रेकआउट हुआ है, किसका किसका अपर सर्किट टूटा, किसका लोअर सर्किट टूटा, सारा कितने पैसे पर अपर सर्किट लगने वाला है, लोअर सर्किट, सारा कुछ अपडेट करते रहता हूं। तो प्लीज़ TELEGRAM CHANNEL को एक बार ज्वाइन कीजिए। यहाँ पर देखिए इन्वेंचर में बढ़िया प्रॉफिट अर्निंग हुई है और आ, कल के दिन इन्वेंचर ग्रोथ वाली ये भी ना तो एसएम में ना तो जीएसएम में है, तो इसको भी एक बार देख लीजिएगा। आपके सामने ही मैं एक बार देख लेता हूँ। यहाँ पर इस कंपनी को भी सर्च कर लेते हैं। सर्च करने में क्या जाता है दोस्तों, फंडामेंटल जब हमें जब बात आती है पैसे की तो दोस्तों एक बार नहीं दस बार सर्च करेंगे, उसमें क्या है, कुछ भी गलत है तो ये देखिए आपके सामने इन्वेंचर ग्रोथ, ना तो एसएम लिस्ट और ना ही जीएसएम लिस्ट। तो ये कंपनी का मुझे ऐसा, क्योंकि ये 20% वाली सर्किट मारती है तो 20 वाली 20% वाली सर्किट तुरंत खुलते ही नहीं मार देगी, ये टाइम लेगी। तो इसको आप में, इसको आपको ध्यान देना है और कौन से लेवल पे बाई करना है वो लेवल मैं आपको बताने वाला हूँ और कहाँ पर, टेलीग्राम पे। अब दोस्तों जो अगली कंपनी है उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग एक बार फटाफट देखते चले आते हैं और बहुत से लोगों ने कॉमेंट भी किया, किया हुआ था, तो इस कंपनी का एक बार हम लोग फंडामेंटल देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, सिनकॉम फार्मूलेशन की बात करें तो फार्मुलेशंस इंडिया लिमिटेड की बात करें तो ये कंपनी अपने आप में इतनी ज़बरदस्त इसका फंडामेंटल है। मार्केट कैप एक हज़ार बानवे करोड़ का मार्केट कैप, डेप्थ मात्र चौहत्तर सिक्सटी फोर करोड़ का है और रिजर्व की बात करें 123 करोड़ का रिजर्व इस कंपनी को, तो इस कंपनी को हम लोग एज अ डेप्थ फ्री मान सकते हैं। बुक वैल्यू की बात करें तो, तो अढ़ाई रुपया इसका बुक वैल्यू है और अपने बुक वैल्यू से ये कंपनी कम से कम कहाँ तक भाग, भाग चुकी है। तो इस कंपनी को थोड़ा सा क्या दिख रहा है हमें यहाँ पर, ये दिख रहा है, देखिए कंपनी रिटर्न इक्विटी इतना, डिलीवरेड सी एच आर बाईस परसेंट तक का, प्रमोटर होल्डिंग का टू पॉइंट लास्ट क्वार्टर में इंक्रीज हुआ है, प्रमोटर भी बढ़े हुए हैं, तो बुक वैल्यू से अराउंड ये चार पांच गुना भाग चुका है, ठीक है। यहाँ पर दिखा नहीं रहता है, प्रोसेस कौन से में लिखता है लेकिन यहाँ पर दिखा नहीं रहता। तो हम लोग तो हम लोग इसे इस तरह से देखेंगे, कंपनी का फंडामेंटल ठीक है और कंपनी का जब फंडामेंटल ठीक है तो ये चार्ट पर क्या कर रहा है, क्या ये ब्रेकआउट मारने वाला है, क्या ये ब्रेकआउट मार चुका है। अब यहां पर कहानी होती है स्टार्ट। तो दोस्तों बने रहिएगा मेरे साथ, मैं आपको चार्ट पर देखिए कोई भी स्टॉक अगर मुझे चार्ट पर दिख गया ना तो मुझे सेकंड नहीं लगता उनको पकड़ने के लिए। देखिए दोस्तों दिख रहा है आपके सामने। तो अब ये कंपनी कहानी क्या कर रही है, फंडामेंटल वाइज स्ट्रांग कंपनी। अगर हम इस कंपनी का उन्नीस सौ पंचानवे में सेनकॉम की बात करें, ये कंपनी करती क्या है, उन्नीस सौ पंचानवे बहुत पुरानी कंपनी है। Manufacturer and markets broad range health care products. अच्छा, हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स से एनालिसिस की बात करें, पेयर की बात करें, फार्मास्यूटिकल, फार्मा की कंपनी है फ्रेंड्स, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। फार्मा आपको पता ही है, जब कोरोना चल रहा है तो सबसे ज़्यादा कौन भागेगा, फार्मा की कंपनियां ही भागेगी। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ब्रेकआउट में क्या करना है होता है, ब्रेकआउट में यहाँ पर लगाना होता है एक रेजिस्टेंस, और ये इस रेजिस्टेंस की अगर आप बात करोगे तो ऑल टाइम हाई को ये कंपनी ब्रेक कर चुकी है। अब, अब कल के दिन देखिए ऑल टाइम हाई जब भी ब्रेक होता है ना तो एक से दो दिन कंपनी पता है क्या होती है, या तो, अ, साइडवेज रह जाती है इस तरह से, है ना, साइडवेज रह जाती है, देखिए मैं बता देता हूँ यहाँ पर किस तरह से करती कंपनी। या तो दो चीज़ें होता है, या तो कल के दिन ये इस तरह से साइडवेज रह जाएगा, दो चार दिन आपको इस तरह से झेलाएगा और तीसरे चौथे दिन या हाथ आप उसके दो चार दिन के बाद इस तरह से फिर वहाँ पर भागेगा, फिर उस तरह से, फिर इसी तरह से यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे करते करते रहेगा, फिर इस तरह से भागेगा। और आपके सामने यहाँ पर एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, एक कैंडल भागी, एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह हफ्ता तक झिलाया। अब जिसके पास पेशेंस है वही, लेकिन यहाँ पर ना बड़ा वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट मारा है तो हो सकता है कल ये गैप अप खुल जाए। अब गैप अप खुलेगा तो किस लेवल पे इसे पकड़ना है इसे मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पे बता दूंगा। सो दोस्तों TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिए। फिलहाल ये स्टॉक ब्रेकआउट कर चुका है। अब हम बात करेंगे, देखिए दो हम लोगों ने पेनी स्टॉक देख लिया, एक ये भी पेनी स्टॉक ही कहलाएगा जबकि इसका प्राइस अराउंड साढ़े तेरह रुपया है। दूसरे स्टॉक की बात करें तो ये तो भैया खतरनाक कंपनी है। तो सबसे पहले इस खतरनाक कंपनी को ही हम लोग देख लेते हैं। वीडियो आप आज ना आम, क्या है, अड्राइट इन्फोटेक। अड्राइट इन्फोटेक की अगर हम बात करें तो ये देखिए सॉफ्टवेयर की कंपनी है। यहाँ पर आपको समझ में आ गया, सबसे पहले software company, business of information technology. दोस्तों ये एक ऐसी कंपनी है जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे काम करती है पूरा। और इसका मैंने इस कंपनी के बारे में बड़ा डीप से पढ़ा था। कहाँ गया ये कंपनी, अबाउट this company. जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने मैंने बड़ा इस कंपनी के बारे में बहुत डीप से पढ़ा था। कुछ एक मिनट दीजिएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। हम्म, तो ये ना आ, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो सांप हाना और सांप सूट हाना। आ, मैं आपको बताता हूँ, ये कंपनी जैसे जो डेटा बेस होता है, जो डेटा बेस को कलेक्ट करके रखता है और फिर उसको रिकवरी कर ली जाती है, तो कुछ इसी तरह से इसका बिजनेस सिस्टम है, बिजनेस मॉडल है। अब जो लोग IT में काम करते होंगे दोस्तों, उनको इस कंपनी के बारे में पूरा डिटेल में मालूम होगा कि ये साप प्रोडक्शन क्या होता है एंड साप सॉल्यूशन क्या होता है, ये सब चीज़ें उनको पता होगा। तो ये कंपनी ओवरऑल IT sector की कंपनी है और इसका सबसे पहले हम लोग इसी कंपनी के साथ विदा ले लेंगे। सबसे पहले हम लोगों को इसका फंडामेंटल देख लेते हैं और फंडामेंटल देखने के बाद से क्या करेंगे हम, हम फंडामेंटल देख करके, देखिए वीडियो बड़ी ना हो इसलिए मैं चाहता हूं, क्योंकि बहुत से लोगों ने कमेंट किया सर वीडियो बड़ी बन जाती है। तो मार्केट कैप 19 करोड़ का मार्केट कैप, डेप्थ की बात करें इस कंपनी में जीरो डेप्थ, रिजर्व की बात करें रिजर्व से कंपनी ने पैसे नहीं रखा है, लेकिन प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक देखिए दोस्तों, प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक इसमें आ, मतलब सॉरी प्रमोटर होल्डिंग का परसेंटेज जो है, प्लेजिंग परसेंटेज एकदम जीरो है और प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक 52% है। लेकिन फिर भी ये कंपनी, इसका बुक वैल्यू कितना है चार रुपया और करंट प्राइस कितना चल रहा है दस रुपया छः साठ पैसा। मतलब ये कंपनी अपने बुक वैल्यू से आ, कितना भागी है, डेढ़ गुना भागी है, ठीक है, ओनली डेढ़ गुना भागी है। आगे आने वाले दिनों में कितना भाग सकते हैं इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर डीपली क्या करेंगे, इस कंपनी के इस कंपनी का एक बार चार्ट देख लेते हैं। और फिलहाल ये कंपनी ना तो कोई अपर सर्किट में, ना तो कोई लेबर, आ, क्या कहते हैं लोअर सर्किट में है। तो ये कंपनी एकदम सिंपल सीधा सीधा काम कर रही है। लेकिन जिस दिन ब्रेकआउट होगा उस दिन इस कंपनी में क्या हो गया, कॉपी करना है और यहाँ पर आके इस कंपनी के पास यहाँ से पेस्ट कर देना है। तो कंपनी का यहाँ पर नाम आना चाहिए। हम्म, हम्म। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए एक आ, बता देता हूँ मैं, इस कंपनी को एकदम नोट डाउन करके रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये कंपनी अभी तक आ, स्प्लिट भी नहीं हुई है, ना तो बोनस शेयर दिया हुआ है, तो यहाँ पर डिविडेंड जरूर दिया हुआ है, लेकिन अभी तक कोई स्प्लिट। तो इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा हम देखेंगे कि जैसे आज की डेट में आप देखे होंगे बहुत सारी कंपनियां क्या कर रही हैं, आ रही हैं अपना आईपीओ लेकर के आ रही हैं। तो जाहिर सी बात है ये भी कंपनी कभी ना कभी आईपीओ लेकर के आई होगी। और आईपीओ कब लेकर के आया था ये, आ, अगर ये कंपनी का डेटा चार्ट पर सही है तो एक मई, आ, एक मई कितना है भाई, एक मई सत्रह अगस्त कब का दिया है, डेटा सही से यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। रुकिए, इसका डेटा बायोडेटा ही निकाल लेते हैं सबसे पहले कंपनी का। अच्छा, मई 2017, 1 मई 2017 को इसका आईपीओ लॉन्च हुआ दोस्तों, और लिस्टेड हुई एनएसई बीएसई के साइड पर, और वहीं से वहीं से इसकी गिरावट चालू हुई और आज तक ये कंपनी उठी नहीं कभी। लेकिन इसका थोड़ा सा अगर आपको मालूम होगा राउंडिंग बॉटम पैटर्न, अगर आपको थोड़ा भी राउंडिंग बॉटम पैटर्न के बारे, बारे में मालूम होगा तो आपको मालूम होगा कि राउंडिंग बॉटम पैटर्न इसी तरह से आता है और धीरे धीरे ये राउंड होने लगता है, बैंड होने लगता है, एक बार साइडवेज लेता है, उसके बाद दोस्तों कंपनी ऐसे ऊपर की साइड में निकलती कि आप पूछो मत। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि जब ये कंपनी इतना बढ़िया थी तो ये नीचे गिरी क्यों? अगर ये नीचे गिर गई तो हम इसमें, हम इसे क्यों बाई करें, हमें ये कैसे मान करके चले कि ये कंपनी ऊपर की साइड में जाएगी ही जाएगी। सो दोस्तों सिंपल सी बात है, अगर आप मुझे फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा कि हर बार मैं बोलते रहता हूँ book value, book value, book value. अब ये कंपनी का बुक वैल्यू चार रुपये सोलह पैसे पर है और ये कंपनी ओपन कहाँ पर होती है, ओपन होती है कितने पर, ये हाई बनाता है, ओपन होता है, मैं आपको बता देता हूँ 63 पर, अपने बुक वैल्यू से कई कई गुना ऊपर की ऊपर ये ओपन होता है। तो जब ये कंपनी इतना प्रॉफिट गेन दे देती है ओपन होते ही, तो वहां से जब गिरेगी तो कहां पर आएगी, अपने बुक वैल्यू के पास ही आएगी। अब आपको पता होगा, अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो बुक वैल्यू के हिसाब से कोई भी कंपनी अगर एक गुना, डेढ़ गुना, दो गुना, तीन गुना तक भी है तो भी वो सस्ती है, क्योंकि छह गुना, सात गुना तक, आठ गुना तक अगर IT की कंपनी है तो दस, बारह या तेरह, पंद्रह, पंद्रह गुना तक IT की कंपनियां भागी हुई हैं। तो दोस्तों जब ये अपने बुक वैल्यू के पास आ चुका है, अब क्या कर रहा है, अब ये साइड बेस हो रहा है, ठीक है।
साइडवेज हो रहा है और राउंडिंग बॉटम पैटर्न अगर हम इसे वीकली चार्ट पर देखें तो वीकली चार्ट पर आप देखिए एक हफ्ते का ये चार्ट है, किस तरह से अगर जितना गिरावट हो चुका था अब गिरावट हो चुका है और इसमें आपको वॉल्यूम दिख रहा है। प्राइस में अगर समझ में आए तो ठीक है, नहीं समझ में आए तो आपको आप, आप देखिए अगर आप इसमें इतने दिनों से ये साइडवेज चल रही है, ठीक है, साइडवेज चलती चली आ रही है। अब इसमें सवाल ये उठता है फ्रेंड्स कि अब तक इसने कोई भी ब्रेकआउट नहीं हुआ, क्या हो गया भाई? आ, हम्म, सिस्टम ना कभी-कभी मज़ा नहीं आता, ठीक है। तो देखिए इतने दिनों से ये साइडवेज चल रही है, तो साइडवेज जब चल रहा है तो क्या इसमें आपको कहीं भी इतने दिनों के अंदर कोई ऐसा रेड वॉल्यूम बनता हुआ नजर आ रहा है कि जिससे हमको ये पता चल सके कि इस कंपनी में बाई आ, मतलब लोग सेलिंग कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी पता चल रहा है आपको? यहाँ पर हाईलाइट कर दिया येलो कलर से, आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है? अब ये दिख रहा है कि इसमें बड़े-बड़े वॉल्यूम ग्रीन कलर के, मतलब यहाँ पर अक्यूमुलेशन किया जा रहा है, यहाँ पर बाइंग की जा रही है। जिस दिन ब्रेकआउट मारेगा और ब्रेकआउट लेवल होगा 15 वाला, जिस दिन ब्रेकआउट मारेगा तो फिर ये कंपनी ऊपर की साइड में इसके जाने के मोस्ट प्रोबेबली चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। थोड़ा सा इस कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पे आइएगा दोस्तों, तो यहाँ पर देखिएगा इसमें आ, कहीं ना कहीं प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से अभी भी इसमें ये ईयरली का है, एनुअल रिजल्ट है। हम बात करें अभी भी दो क्वार्टर बचा हुआ है, तो पिछले दो, दो हज़ार बीस के डेटा को इस साल 2021 में क्रॉस करता है कि नहीं करता है। और अगर हम क्वार्टर की बात करें तो क्वार्टर में आप देखिए इस तरह से क्वार्टरली की अगर बात करें तो फिलहाल जो सितंबर 2021 का क्वार्टर आया था, अब तक मतलब आ, हाँ मार्च 2020 से लेकर के अब तक का सबसे बढ़िया रिजल्ट इस कंपनी ने यहाँ पर दिया है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों, यही सब चीज़ें आपको देखनी होती है कंपनी में, है ना, और यही रीजन है आपको यहाँ पर बड़े-बड़े वॉल्यूम दिखाई दे रहे हैं। तो इस कंपनी को पकड़िएगा और इस कंपनी को जब IT sector की कंपनी है तो टारगेट 1000, 1500 और 2000 वाला टारगेट मत लगाइए, ठीक है। ये सब चीज़ों को गलत, चलिए थंबनेल पे लोग डालते हैं ताकि आप एक बार अट्रैक्ट होकर के देखिए, तो वो बात अलग है। लेकिन जो थंबनेल पे डालने के बाद से अगर कोई क्वालिटी की वीडियो बना रहा है जिसे देख करके कुछ समझा जाए, उस वीडियो को आप देखिए। लेकिन कोई फालतू वीडियो बना रहा है, अगर उसको उसे ये भी नहीं पता है कि ये एस एम लिस्ट में, जी एस एम लिस्ट में ऐसे ही पेनी स्टॉक बताया जा रहा है, तो आप उन सब चीज़ों से दूर रहिए, आपके पैसे फंस जाएंगे। जिस तरह से कॉमेंट आ रहा है कि हमारा अब, अब एक भाई साहब को क्या मैं बताऊं कि उन्होंने कमेंट में लिखा है कि सर मेरा एक स्टॉक है पोर्टफोलियो में दिखाई नहीं दे रहा है और मुझे उस स्टॉक का नाम भी याद नहीं आ रहा है। अब बताइए किस तरह से उस कंपनी को लिया जाए। तो आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि जो भी स्टॉक होगा आप अपने ईमेल पे चेक करिएगा, उसका एक आ, एग्जिट विंडो वाली मैसेज आएगी या ईमेल आएगा आपको। तो जिस दिन एक महीने का टाइम होता है एग्जिट विंडो वाला, उस टाइम पे आपको बताया जाएगा कि हाँ आपके पास इतने शेयर इस कंपनी का है और इसे आपको उस प्रमोटर को बेचना होगा उसके फेयर वैल्यू के हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग टू बुक वैल्यू। मतलब आपको पता है ना, करंट लाइबिलिटीज, करंट एसेट्स को बेच करके लाइबिलिटीज चुकाने के बाद से जो पैसा बचेगा उसको एक फेयर वैल्यू निकाला जाएगा, ठीक है। तो उस फेयर वैल्यू के अब आपने उससे ऊपर खरीदे हैं या आप उससे नीचे खरीदे हैं, अगर आप उससे नीचे खरीदे हैं तो उस फेयर वैल्यू के हिसाब से ही आपको पैसे मिलेंगे, मतलब आप प्रॉफिट में तब भी आ जाओगे। अगर आप उस फेयर वैल्यू के ऊपर बाई किए हुए हैं तब आपको लॉस में वो पैसे मिलेंगे, लेकिन आपका पैसा मिल जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। लेकिन आपको थोड़ा सा उस कंपनी के बारे में या आप अपने ब्रोकर, जिस जिस भी ब्रोकर, मान लीजिए अगर जीरोधा, जीरोधा में अगर आपका डीमेट अकाउंट है, एंजल ब्रोकिंग में है, ठीक है, अपस्टॉक्स में है, किसी भी है, तो आपको एक बार उनके कस्टमर केयर में कॉल करके पता करना पड़ेगा। वो लोग आप, आपको बता देंगे, आप भूल गए कोई बात नहीं, ब्रोकर आपके बता, बता देंगे कि हाँ ये, ये ऐसी घटना है। और उनको अगर आप पूछेंगे कि इस कंपनी का क्लोजिंग मतलब एग्जिट विंडो कब से कब खुला रहेगा, अगर एग्जिट विंडो आप मिस भी कर दिए तो भी आपको कम से कम वो कंपनी एक साल तक का टाइम देती है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना है, समझ में, आ, मतलब जो स्टॉक Penny स्टॉक आपको पता है खतरे से खाली नहीं है, तो किसी भी Penny स्टॉक का अगर आप बाई करते हैं S M G S M list को चेक कीजिए। और कैसे चेक किया जाता है, कहाँ पर चेक किया जाता है, पिछले चार पांच वीडियो को अगर आप ध्यान से देखते चले आएंगे तो मैंने एक वीडियो में पूरा डिटेल में बताया हुआ है, तो ये सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों ये हो गया, और मुझे लगता है कि वीडियो कितनी बड़ी बन गई, बहुत बड़ा नहीं बनाऊंगा, सत्रह मिनट की वीडियो बन गई दोस्तों। एक और स्टॉक रह जाता है जिसका फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रांग है, ठीक है, उसे जस्ट ऐसे ही बता दूंगा, उसमें हम लोगों को कुछ, आ, कुछ भी नहीं देखेंगे, बस ऐसे ही मैं आपको दिखा देता हूँ, है ना। तो कॉपी दस दस रुपये का ये स्टॉक है, तीनों के तीनों स्टॉक जो मैं बताया, और शुरू वाले जो दो स्टॉक थे, हम्म, ये देखिए दोस्तों, यही थी ना पहले वाली, शायद ये दोनों एक ही हैं। ओके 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 ओके, शायद मेरे से कंफ्यूजन है। तो ये पहली वाली ही कंपनी है दोस्तों, इसके ऊपर आप फोकस जरूर रखिएगा। और ये फिलहाल तो ब्रेकआउट मार चुकी है, अगर ये कल गैप अप ओपन नहीं होता है और साइडवेज रह जाता है तब इसका मतलब कि ये बहुत धमाल करने वाला है और भी ऊपर जाने वाला है। सो दोस्तों इसी के साथ विदा लेता हूँ, और आपसे तो लाइक करने के लिए कहना भूल ही गया, तो प्लीज़ जाते जाते एक बार लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप बिना सब्सक्राइब किए इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत सारे लेटेस्ट न्यूज़ आपको लेकर के आता रहूँगा, लेटेस्ट स्टॉक लेकर के आऊँगा, और आप TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं बता दूंगा कौन से स्टॉक का अपर सर्किट टूटा है, उस स्टॉक को आप देख सकते हैं। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट MULTIBAGGER penny stocks के साथ।